नमस्कार में प्रणित मेरेंदर रुपाधिया लाइव हिंदोस्तान के जोतिशिय कारिक्रम में आप सबका बहुत-बहुत स्वागत करता हूं सबसे पहले 13 नॉब्बर 2022 की दिराहिस्तिती देखते हैं राहु मेश राशी में मंगल और चंद्रमा मिथुन राशी में मंगल वक्री है सोरी बुद्ध शुक्र केतु दुला राशी में शनी मकर राशी में गुरु वक्री होकर के मीन राशी में गोचर में राशी फल देखते हैं किया गया पूरुशार सार्थक होगा, रोजी-्रोजगार में तरक्की करेंगे, स्वास्त की एस्थती पहले से बहतर है, प्रेम संतान अभी भी मध्यम है, व्यापार अच्छा, लाल बस्तु पास करेंगे, व्यापारिक द्रश्टी कोन से आप सही चल रहा है, लाल बस्तु क दान जाएगी मिथुन रची मिथुन रची कि इस्थिति शारीरिक मानसिक बहुत अच्छी नहीं है आप हर पल शारीरिक रूप से भी थोड़ा सा परिशान हो जा रहे हैं, मानसिक रूप से भी परिशान हो जा रहे हैं, लेकिन ब्यापार आपका सही चलता रहे है। प्राप्ती होंगी, रुका हुआ धन वापस मिलेगा, आयके नमिन शोत बनेगे, शुब संकित भीखरा है, स्वास्त पे ध्यान देगे। कस्ट नहीं है, थोड़ा मामुली कस्ट रहेगा, रोजी रोज़दार में तरक्की करेंगे, स्वास्त में सुधार हो गया है, प्रेम और व्यापार की इस्तिति अच्छी है, एक मध्यम से अच्छा समय, गणिजी को प्रणम करते रहे। जोखिम धरा समय, चोट्षय पेत लग सकता है, किसी परिशानी में पर सकते हैं, परिस्थतिया प्रतिकूल है, स्वास्त, मध्यम, प्रेम संतान अच्छा, व्यापार लगभग ठीक रहेगा, शनिदेव को प्रणम करते रहे। धनुराशी, जीवन साथी का सानित धिमेलेगा, रोजी रोज़ार में तरक्की करेंगे, व्यापारिक लाब होगा, प्रेम के इस्थति अच्छी रहेगी, संतान पे ध्यान दे थोड़ा, स्वास्त मध्या, हरिवस्तु का दान करें। मकाराशी, शत्रू परिशान करने की कोशिश करेंगे, लेकिन उनकी एक नहीं चल पाएगी, और आप सही दिशा में पढ़ने लगेंगे, स्वास्त अच्छा है, प्रेम संतान अच्छा है, व्यापार भी अच्छा है, हरिवस्तु पास रखें। कुम्भराशी, भावनात्मक समंधों में थोड़ा तूच्छु मेहने का संकेत है, स्वास्त ठेक ठाक, प्रेम संतान मध्यम, व्यापार आपका सही चलता रहेगा, हरिवस्तु पास रखें। में डाशी, भावतिक सुक संदा में ब्रधी, प्रेम और संतान से समीपता, व्यापार आपका अच्छा चलता रहेगा, लाल बस्तु पास रखें। नमस्कार।